नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 29 July 2024 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल पॉलिटिक्स, सीएम के बाद उप मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष भी दिल्ली पहुंचे, कांग्रेस में बड़ी राजनीतिक हलचल। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री दिल्ली के दौरान दिल्ली दौरे के दौरान सोमवार को केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत से भी मिलेंगे। वह विभाग के मामलों को मंत्रालय के समक्ष रखेंगे। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह दिल्ली दौरे के दौरान हाईकमान को संगठन की गतिविधियों की रिपोर्ट करेंगी। क्यूआर स्कैन से खुलेगी किताब, करवाएगी खुलते पन्नों का एहसास। समग्र शिक्षा के तहत तैयार की गई बदलती तस्वीर पुस्तक को विद्यार्थी अब ऑनलाइन पढ़ सकेंगे। इस पुस्तक की खास बात यह है कि गूगल लेंस के जरिए इसका क्यूआर कोड स्कैन होगा। क्यूआर स्कैन करने पर यह पुस्तक पीडीएफ के प्रारूप में खुलेगी। पुस्तक पुस्तक की पिछली तरफ बने क्यूआर के जरिए पेज दर पेज खुलेगी। जब इसका पेज बदलने के लिए विद्यार्थी फ़ोन से स्वाइप करेंगे तो पेज बदलने की तरह आवाज़ आएगी। किन्नौर के ग्याबुंग रोपा नाले में फटा बादल, करोड़ों का नुकसान, कुल्लू में पांच घर कराए खाली। किन्नौर के ग्याबुंग और रोपा नाले में बादल फटने से मलबा लोगों के बगीचों में पहुंच गया, जिससे सैकड़ों सेब के पौधे पौधों और नकदी फसलों को नुकसान हुआ है। कुल्लू और लाहौल में शनिवार रात को बारिश से मनाली के पिलचान में बाढ़ जैसे हालात बन गए। ब्यास और सरेही नाला में जलस्तर बढ़ने से पांच घरों को पांच घर के पांच घरों के लोगों को दूसरी जगह शिफ्ट करना पड़ा। सीएम सुक्खू के दिल्ली से लौटते ही हो सकता है बड़ा प्रशासनिक फेरबदल, सूची तैयार है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के नई दिल्ली से लौटते ही हिमाचल प्रदेश में बड़ा प्रशासनिक फेरबदल होगा। सरकार ने इसकी सूची तैयार कर ली है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के दिल्ली से लौटने पर इस पर विचार विमर्श होना है। तीन साल से एक ही जगह पर डटे अफसर इस इधर से उधर होने हैं। इसके लिए अधिकारियों के प्रदर्शन का आकलन किया जाना है। पुलिस भर्ती 2024 पहली बार लंबाई के मिलेंगे अतिरिक्त अंक। 1226 पुलिस कांस्टेबल पदों के लिए होनी है भर्ती। हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग में कांस्टेबल भर्ती के नियमों में कई बदलाव किए हैं। पहली बार उम्मीदवार को लंबाई का लंबाई के अतिरिक्त अंक मिलेंगे। भर्ती होने वाले अभ्यर्थियों को ट्रेनिंग के बाद पहली बार कमांडो कोर्स करवाया जाएगा। प्रदेश में 1226 पदों को लेकर जल्द भर्ती प्रक्रिया शुरू होने वाली है। लोक सेवा आयोग के माध्यम से यह भर्ती की जानी है।
मुख्यमंत्री सुक्खू बोले, हसन वैली में स्काई वॉक ब्रिज, गोविंद सागर झील में जल क्रीड़ाएँ जल्द। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि शिमला के समीप हसन वैली में स्काई वॉक ब्रिज का निर्माण भी प्रस्तावित है। कांगड़ा ज़िले को पर्यटन राजधानी घोषित किया गया है। बिलासपुर के गोविंद सागर और ऊना के अंदरौली में जल क्रीड़ा गतिविधियाँ शुरू की जा रही हैं। हर गाँव में होगा प्राकृतिक खेती भंडार, दस मंडियों में बिकेंगे उत्पाद, चिन्हित किए जाएँगे स्थान। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि मंडियों में प्राकृतिक उत्पादों की बिक्री के लिए स्थान चिन्हित किए जाएँगे और हर पंचायत से दस किसानों को रसायन मुक्त खेती के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। अजय राणा का सैनिक सम्मान के साथ अंतिम संस्कार, तीन माह पहले ही हुई थी सगाई। जिला कांगड़ा के सैनिक अजय राणा का सैनिक सम्मान के साथ संस्कार किया गया। अजय इन दिनों आठ डोगरा रेजिमेंट जम्मू के बाड़ी ब्राह्मणा में तैनात थे। वे लीवर की बीमारी से पीड़ित थे। इस पर उनकी हालत खराब हो गई थी। मशीन की चपेट में आने से कामगार की मौत। बद्दी के स्टेसालिट कंपनी में इलेक्ट्रीशियन का करता था काम। एक स्थानीय कंपनी में मशीन की चपेट में आने से कामगार की मौत हो गई। इसकी सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया है। विवादित बस रूट परमिट पर बैठक आज। पंजाब सरकार के परिवहन विभाग के अधिकारी शिमला पहुँच गए हैं। वहाँ के परिवहन सचिव और परिवहन आयुक्त के साथ शिमला में सोमवार को बैठक होगी, जिसमें इंटरस्टेट बस रूट परमिट को लेकर समीक्षा की जाएगी। इसमें पंजाब की ओर से कुछ आपत्तियाँ जिनको दूर करने का प्रयास होगा। पंजाब रोडवेज़ के ड्राइवर कंडक्टर ने पीटा हिमाचल का जीप चालक। ऊना मुख्यालय के साथ लगते लाल सिंघी में पास लेने के लेने को लेकर पंजाब रोडवेज़ के बस चालक व परिचालक ने पिकअप चालक के साथ मारपीट की है। यही नहीं, मारपीट के दौरान पिकअप का शीशा भी शीशा तक तोड़ दिया। पुलिस ने पीड़ित सुरेंद्र सिंह निवासी बरनो की शिकायत पर पंजाब रोडवेज़ बस के चालक शमशेर सिंह व परिचालक हैप्पी के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत केस दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। मामा ने भांजी को बनाया हवस का शिकार। जिला मंडी बल्ह थाना क्षेत्र के तहत एक गाँव में रिश्ते को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है, जहाँ एक चौदह वर्षीय सगे मामा पर अपनी पाँच वर्षीय भांजी से दुष्कर्म करने का आरोप लगा है। पीड़ित का पीड़िता के परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने पोक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर आरोपी को डिटेन कर लिया तथा उसे बाल अदालत पेश करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। तिरासी कॉलेज हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के हवाले। हिमाचल प्रदेश में दो विश्वविद्यालय चल रहे हैं, जिसके तहत विभिन्न जिलों के छात्र अलग अलग से अध्ययन कर रहे हैं। हालाँकि अब सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी का दायरा घटने के बाद से कांगड़ा, चंबा व कुल्लू के आनी निर्मंड के तिरासी कॉलेजों को फिर से हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में एक बार फिर से जोड़ दिया गया है। इसके बाद अब उक्त तिरासी कॉलेजों के फाइनल ईयर के छात्र एसपीयू मंडी से अपनी फाइनल ईयर पास आउट करेंगे।
शिमला के पंथा घाटी में भूस्खलन के कारण दबी तीन गाड़ियाँ, बरतें सावधानी। तस्वीरें देख सकते हैं। राजधानी शिमला में बारिश के कारण फिर से भूस्खलन की घटनाएँ पेश आ रही हैं। शनिवार देर रात को शिमला में हुई बारिश से कई जगह पर भूस्खलन की घटनाएँ देखने को मिली हैं। इसी बीच शिमला के पंथा घाटी में भूस्खलन के कारण गाड़ियाँ दब गई हैं। बताया जा रहा है कि पंथा घाटी के साथ मुख्य सड़क के किनारे लोगों ने वाहनों को पार्क किया था। प्रदेश में छुट्टियों के बाद आज से खुलेंगे समर और विंटर वेकेशन स्कूल, बच्चों को मिलेगी यह सुविधा। प्रदेश के विंटर और समर वेकेशन स्कूल आज यानी सोमवार उनतीस जुलाई को छुट्टियों के बाद खुलेंगे। 22 जून से समर वेकेशन स्कूलों की छुट्टियाँ हुई थी, जबकि विंटर वेकेशन स्कूलों को एक सप्ताह की मानसून ब्रेक दी गई थी। मंडी करसोग रामपुर सड़क पर अनियंत्रित होकर कार खाई में गिरी, घर का इकलौता चिराग बुझा। तस्वीरें देख सकते हैं। करसोग रामपुर मुख्य सड़क चजोल नाला के समीप एक समीप हुए एक सड़क हादसे में 36 वर्षीय युवक की मौत हो गई है। मृतक युवक की पहचान लीलाधर पुत्र राम सरन निवासी गाँव सेल डाकघर सेरी बंगलो करसोग के रूप में की गई है। चंबा न्यूज, गैस सिलेंडर फटने से राख हुआ दस कमरों का मकान, बेघर हुआ परिवार। तस्वीरें देख सकते हैं। जिले के पांगी क्षेत्र की सेचू पंचायत में रविवार सुबह करीब सात बजे एक तीन मंजिला मकान में गैस सिलेंडर फटने से बारह लाख का नुकसान हुआ है। इस घटना में मकान राख हो गया। अग्निकांड में दस कमरे जले हैं। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।